Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप सब? I hope you all will be fine. एक काफ़ी टाइम के बाद आपकी क्लास होने जा रही है, ठीक है। Sorry for the delay. तो जब हम लास्ट क्लास कर रहे थे, हमने मिडीवल जो टाइम था, मिडीवल इंडिया जो था उसको ख़त्म किया था, मिडीवल इंडिया के बारे में पढ़ा था। तो अब हम आगे मिडीवल से आगे नेक्स्ट मॉडर्न स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मॉडर्न जो स्टार्ट हम करते हैं ये भी अलग अलग टाइम पीरियड में होती है। जैसे पहले हम पढ़ेंगे कि जैसे मुगल्स थे, मुगल्स की डायनेस्टी चल रही थी मिडीवल इंडिया में, तो मुगल्स जो थे उनके वो किस किस तरह से उनका डाउनफॉल हुआ, ठीक है। मुगल किस तरह से उनसे सत्ता छीन ली गई और किस तरह से आपके फिर ब्रिटिशर्स आए, यूरोपियंस जो थे बाहर से ट्रेड के लिए आए, तो किस तरह से ब्रिटिशर्स आए, ब्रिटिशर्स ने आके कौन कौन सी कंपनी आई, ब्रिटिशर्स के अलावा कौन कौन आए, तो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर हमारा एक टाइम ऐसा आएगा जब मतलब एक कांग्रेस बनेगी, ठीक है, कांग्रेस बनेगी 1885 में, और उसके बाद नेक्स्ट टाइम आएगा जब आपके नेशनल मूवमेंट्स चलेंगी जो भी फ्रीडम के लिए स्ट्रगल की जाएंगी। तो पहले हम मुगल्स के डाउनफॉल से शुरू करते हैं, मॉडर्न जो है उसमें मुगल के डाउनफॉल से शुरू करते हैं, फिर नेक्स्ट आगे चलते हैं। तो जैसे कि हम सभी को पता है कि जो मुगल्स हैं, जैसे कि जो कि मॉडर्न इंडिया है, तो मॉडर्न इंडिया हमारा शुरू होता है 1707 से। मॉडर्न इंडिया की शुरुआत हमारी मानी जाती है 1707 से, क्योंकि मिडीवल का ही टाइम पीरियड हमने देखा था 712 से लेकर 1707 तक था, ठीक है। तो जब 1707 में आपका मिडीवल ख़त्म हो जाता है, उसी टाइम पे आपका मॉडर्न, उसी टाइम से मॉडर्न की शुरुआत हो जाती है, ठीक है। तो 1707 में आपका मॉडर्न शुरू हुआ, चला कहाँ तक, 1707 से लेके जो आपका 1947 तक का टाइम है, इसी को हम अपने मॉडर्न इंडिया में लेते हैं, ठीक है। हिस्ट्री का जो थर्ड पार्ट है मॉडर्न इंडिया, उसमें इसी टाइम पीरियड को हम लेते हैं, जो कि आपका 1707 से लेके 1947 तक है, मतलब जब तक इंडिया को इंडिपेंडेंस नहीं मिलती है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले तो हमारे पास है, सबसे पहले हम देखेंगे मुगल्स के डाउनफॉल्स के बारे में, ठीक है। मॉडर्न इंडिया शुरू करने जा रहे हैं, सबसे पहले देखेंगे किसके बारे में, मुगल के डाउनफॉल के बारे में। तो मुगल्स में हमने पढ़ा था कि जो आपका सबसे लास्ट मुगल एम्परर था वो हम पढ़ा था हमने औरंगज़ेब के बारे में। लास्ट मुगल एम्परर हमने देखा था औरंगज़ेब के बारे में, मतलब लास्ट क्लास जो भी हमने की थी उसमें हमने औरंगज़ेब के बारे में पढ़ा था। तो अब जो औरंगज़ेब है, औरंगज़ेब जो है, जब औरंगज़ेब की डेथ होगी उसके बाद औरंगज़ेब जो है इसके 5 सन्स थे, ठीक है। Aurangzeb had 5 sons.
Aurangzeb had 5 sons, Aurangzeb के 5 सन्स थे, ठीक है। अब नेक्स्ट जो थ्रोन पे बैठेंगे, जो शासक बन के आएंगे, वो आएंगे औरंगज़ेब के ही सन्स, ठीक है। लेकिन औरंगज़ेब के जो ये जो सन्स थे वो इतने ज़्यादा कैपेबल नहीं थे कि वो उस थ्रोन को संभाल सकें। जैसे हर एक चीज़ के लिए एक बंदा होता है वो उसके लायक होता है, तो ये इतने लायक नहीं थे कि वो इतनी बड़ी सत्ता को संभाल सकें, ठीक है। इसलिए इनके टाइम से जैसे ही औरंगज़ेब की डेथ हुई और आगे आपका औरंगज़ेब के जैसे ही सक्सेसर्स आए, तो उसके साथ ही मुगल्स का डाउनफॉल जो है वो शुरू हो गया, ठीक है। क्योंकि ब्रिटिशर्स तो पहले से ही आना शुरू हो चुकी हैं इंडिया में, तो ब्रिटिशर्स जैसे इंडिया में आना शुरू हो चुके हैं तो 1613 जो है तब आपकी फर्स्ट फैक्ट्री भी सेट हो गई है। अब ब्रिटिशर्स जो हैं वो धीरे धीरे कंट्रोल करना शुरू कर देंगे इंडिया के ऊपर, ठीक है। तो इसके लिए उनको यही चाहिए कि पहले तो आपके जो रूलर्स हैं वो इतने ज़्यादा कैपेबल नहीं होने चाहिए, वो उनके अंडर होने चाहिए। तो यहीं से आपके जो मुगल्स हैं उनका डाउनफॉल शुरू हो जाता है और यहीं से इसी से आपकी नींव बनती है जो कि आपके ब्रिटिशर्स आएंगे, ठीक है, उनकी नींव यहीं से बनती है। अच्छा, तो ये जो औरंगज़ेब के सन्स थे ये मतलब इन्होंने ये आपस में ही पहले बैटल की, इन्होंने आपस में ही लड़ते रहे, किसके लिए, सत्ता के लिए, क्योंकि 5 सन्स थे तो पांचों के बीच में जो 2 सन्स थे इनकी डेथ पहले हो चुकी थी और बचे थे 3 सन्स इसके, ठीक है। औरंगज़ेब के 5 सन्स थे, 2 की डेथ पहले हो चुकी थी और बचे थे इनमें से 3। डेथ किसकी हुई थी, मोहम्मद अकबर की डेथ हुई थी, मोहम्मद सुल्तान की डेथ हुई थी। बचे वो थे मुअज़्ज़म, आज़म और कामबख्श, ठीक है। ये 3 सन इसके बचे हुए थे। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने आपस में ही बैटल की सत्ता को हथियाने के लिए। तो इसके लिए सबसे पहली बैटल जो आपकी है औरंगज़ेब की सक्सेसर्स के बीच में सबसे पहली बैटल आपकी है 1707 में, ठीक है। सबसे पहले बैटल हुई 1707 में औरंगज़ेब के ही बेटों के बीच में, ठीक है। इस बैटल को नाम दिया गया बैटल ऑफ जजाओ, ठीक है। ये हुई मुअज़्ज़म और आज़म के बीच में, ठीक है। मुअज़्ज़म को ना, मुअज़्ज़म जो है इसी को हम बहादुर शाह भी बोलते हैं या फिर बहादुर शाह फर्स्ट भी बोलते हैं। ये बहादुर शाह ज़फ़र नहीं है, बहादुर शाह ज़फ़र भी बाद में आएगा, ये बहादुर शाह आपका फर्स्ट है, वो आपका बहादुर शाह सेकंड है जिसको बहादुर शाह ज़फ़र बोलते हैं, ठीक है। तो इसका नाम मुअज़्ज़म है। मुअज़्ज़म ने क्या बोलते हैं, बैटल की अपने भाई के अगेंस्ट, भाई का नाम था आज़म, ठीक है। इसके अगेंस्ट बैटल की और इसने क्या किया, इसको मार दिया और इसके साथ साथ इसने कामबख्श, वो भी इसका ब्रदर था, उसको भी इसने मार दिया, ठीक है। और नेक्स्ट मुगल एम्परर जो है बन के ये आ गया। तो इसका नाम क्या था, बहादुर शाह था। इसी को बहादुर शाह भी बुलाया जाता है, ठीक है। फिर इसका जब टाइम पीरियड शुरू हुआ, टाइम पीरियड कहाँ से लेके कहाँ तक था, 1707 से लेकर 1712। टाइम पीरियड इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपके लिए जो इनके पॉइंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट है। He became Mughal emperor at the age of 65 years, so called Budha Badshah, ठीक है। इसी को बूढ़ा बादशाह या फिर ओल्ड बादशाह भी बोला जाता है।
बूढ़ा बादशाह या फिर ओल्ड बादशाह बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये जब 65 ईयर्स का था, मतलब इसकी एज काफ़ी हो चुकी थी, उस टाइम पे जाके ये एम्परर बना था। इसको शाह बेखबर भी बोला जाता था। In 1702 Shah got free from Mughal and became the next Maratha. अब ये मराठास के बारे में, ठीक है, मराठास हमारे अभी रहते हैं, मराठास मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करवा दूंगी, मराठास के बारे में बता दूंगी, ठीक है। तो ये जो शाहू जो थे ये एक मराठा वॉरियर थे, ठीक है, एक मराठा ही थे, ठीक है। तो 1707 में ये जो है इनको पहले जो है ना, पहले इनको प्रिजन में डाला जाएगा, ठीक है। मराठास पढ़ेंगे उसमें बताऊंगी। तो इनको क्या किया जाएगा, प्रिजन में डाला जाएगा और ये इस टाइम पे फ्री हो गए वहाँ से, ठीक है, प्रिजन से फ्री हो गए और ये नेक्स्ट मराठा रूलर इसी टाइम पे बन गए, मतलब इनके कंटेम्प्रेरी क्या चल रहे हैं, शाहू चल रहे हैं। 1712, in 1712 during a mission against Banda Bahadur. अब बंदा बहादुर कौन थे? जो आपका खालसा पंथ था, ठीक है, जो आपका <clears throat> खालसा पंथ था उसमें जो गुरु गोविंद सिंह थे, गुरु गोविंद सिंह जो थे उसके ही ये सेवक थे, ठीक है। He was the sevak of Guru Gobind Singh. <coughs> तो अपने इसी मिशन को दौरान इसकी डेथ होगी। डेथ किसकी है? बहादुर शाह की, ठीक है। शाहू की नहीं बोल रहे हैं हम, डेथ किसकी है, पढ़ किसके बारे में रहे हैं, बहादुर शाह के बारे में पढ़ रहे हैं। तो डेथ भी किसकी हुई है, 1712 में बहादुर शाह की डेथ हो गई है, ठीक है। तो 1712 में इसकी डेथ होगी। उसके बाद नेक्स्ट इसके भी आगे सन्स थे, इसके भी 4 सन्स थे, 4, क्योंकि अपने भाइयों को तो ये पहले मार चुका है, ठीक है, अपने भाइयों को इसने पहले मार दिया। अब इसके बाद कौन आएंगे नेक्स्ट, इसके आएंगे सन्स जो कि इसके सक्सेसर्स बनेंगे, ठीक है। तो इसके सन्स में सबसे बड़ा जो था उसका नाम था जनादर शाह, ठीक है। तो जनादर शाह जो है ये नेक्स्ट आपका रूलर बन के आया 1712 से लेकर 1713 तक। He was given the title of Sawai and Mirza. He gave the title of Sawai and Mirza to Jai Singh and Maharaja to Ajit Singh. इसने जो महाराजा जय सिंह थे उनको सवाई और मिर्ज़ा का टाइटल दिया था, और जो महाराजा अजीत सिंह थे <clears throat> अजीत सिंह जी थे उनको इसने महाराजा का टाइटल दिया था। और इसके वज़ीर का नाम क्या था? इनका वज़ीर था जिसने की हेल्प की थी इनकी, वो था जुल्फ़िकार खां, ठीक है, इसने इनकी हेल्प की थी। He married to Lal Kunwar. Lal Kunwar कौन थी? ये इनकी लवर थी, ठीक है, इन्होंने इसके साथ ही शादी कर ली। And he appointed all the relatives of Lal Kunwar in Delhi Darbar, ठीक है। जो दिल्ली दरबार था इसमें जितने भी इसके रिलेटिव्स थे उसको उसने वहाँ पे रख लिया। तो जब इसने उसके सारे रिलेटिव्स को ही वहाँ पे रख लिया, अपॉइंट कर लिया, तो इसके बाद इसको टाइटल दिया गया लंपट मूर्ख का। 1713 की बात है।
They killed Janadar Shah, Janadar Shah को मार दिया and appointed the next Mughal emperor to Farrukhsiyar. और नेक्स्ट जो मुगल एम्परर है वो बना दिया फारूक शियर को, ठीक है, जो जिसका ओरिजिनल नेम था अजीम शान और ये जनादर शाह का ही भाई था, ठीक है। अब किल किसने किया, तो किल मारा इनको अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां ने। अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां ने मारा था इसको। तो क्योंकि इन्होंने ही इसको मारा था और नेक्स्ट एम्परर जो है वो फारूक शेर को बनाया था, जहाँ फिर इसके ब्रदर अजीम शान को बनाया था, इसलिए जो अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां हैं ये सैयद ब्रदर के नाम से भी मशहूर हैं और इन्हीं को किंग मेकर भी बोला जाता है, ठीक है, इन्हीं को किंग मेकर बोला जाता है। अगर किसी भी क्लास में कुछ मिस्टेक हो जाती है तो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको वो नेक्स्ट क्लास में आपको वो करेक्ट करवा दिया करूँगी, ठीक है। तो लास्ट क्लास में I think मैंने सईद ब्रदर वाला कुछ कर दी थी मिस्टेक। तो ये जो अब्दुल्ला खां हैं और हुसैन अली खां हैं इन्हीं को बोला जाता है सैयद ब्रदर, ठीक है। और इन्होंने ही जो जनादर शाह है उसको मारा था। अब इसके बाद फारूक शेर, क्योंकि फारूक शेर को इन्होंने नेक्स्ट एम्परर बनाया था, इसीलिए Farrukhsiyar appointed Sayyid brothers as Wazir and Mir Bakshi. अब अब्दुल्ला खान को इसने वज़ीर बनाया और जो हुसैन अली खान था उसको बनाया मीर बख्शी। मीर बख्शी क्या होता है? मीर बख्शी होता है सेनापति, ठीक है, जिसको आप सेनापति बोलते हो उसी को बोला जाता था मीर बख्शी। उसके बाद फारूक शेर किल्ड बंदा बहादुर। अब फारूक शेर ने क्या किया, बंदा बहादुर जो थे उनको भी मार दिया। Doctor William Hamilton who was a British surgeon operated Farrukhsiyar, ठीक है। फारूक शेर जो है इसको ऑपरेट किया था डॉक्टर विलियम हैमिल्टन ने। In 1717 Farrukhsiyar gave a golden ordinance to the Britishers in Bengal. Golden ordinance दिया था फारूक शेर ने 1717 में। ये आप जो आप पॉलिटी है, पॉलिटी में पढ़ोगे, इसमें इसी को मैग्ना कार्टा बोला जाता है, ठीक है। तो इसने क्या किया था, गोल्डन ऑर्डिनेंस दिया था बंगाल में, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में ब्रिटिशर्स को, और इसी गोल्डन ऑर्डिनेंस को बोला जाता है आपका मैग्ना कार्टा, ठीक है। और मैग्ना कार्टा में क्या है, it has written fundamental rights in Britain is called Magna Carta. जो भी फंडामेंटल राइट्स जो हैं उनको रिटन फॉर्म में जब दिया गया ब्रिटेन के किंग के द्वारा, उसी को नाम दिया गया मैग्ना कार्टा का।
नेक्स्ट, अब इसके बाद नेक्स्ट जो आपका रूलर बन के आया वो आया आपका मोहम्मद शाह, ठीक है। अब इसकी डेथ होगी, ठीक है, फारूक शेर की डेथ होगी, और फारूक शेर की डेथ के बाद कौन आया नेक्स्ट? आपका मोहम्मद शाह, ठीक है। मोहम्मद शाह जो है इसको एक टाइटल भी दिया जाता है रंगीला बादशाह का, ठीक है। रंगीला बादशाह का भी टाइटल दिया जाता है इसको। और इसका जो एक्चुअल नेम था, I think इसका एक्चुअल नेम रोशन अख्तर था, ठीक है। तो आपने बस मोहम्मद शाह ही याद रखना है। मोहम्मद शाह नेक्स्ट रूलर बन के आया। ही किल सैयद ब्रदर्स, ठीक है, सैयद ब्रदर जिनके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं कि इन्होंने ही फारूक शेर की हेल्प की थी नेक्स्ट रूलर बनने के लिए। तो इसने क्या किया, इसने उन दोनों को मार दिया with the help of Nizamul Mulk, ठीक है। निज़ामुल मुल्क की हेल्प से उनको मार दिया इसने। Syed brothers are called king makers in Indian history, ठीक है। सैयद ब्रदर्स को ही indian history में किंग मेकर्स बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने ही फारूक शेर को नेक्स्ट रूलर बनने में हेल्प की थी। तो 1720 की बात है, उस टाइम पे इसने जो हुसैन अली खान था, सैयद ब्रदर्स के हमने नाम पढ़े हुसैन अली खान और अब्दुल्ला खान, ठीक है। तो 1720 में इसने हुसैन अली खान को मार दिया और उसके बाद 1722 में इसने अब्दुल्ला खान जो था उसको भी मार दिया। हेल्प इसने ली थी इसमें निज़ामुल मुल्क की। उसके बाद Peshwa Bajirao first, second Peshwa of Marathas attacked Delhi. इसी के टाइम पीरियड में जो पेशवा बाजीराव फर्स्ट है उन्होंने दिल्ली में अटैक किया था, जो कि सेकंड पेशवा थे मराठास के, और इनका टाइम पीरियड है 1720 से लेकर 1740 तक। उसके बाद मोहम्मद शाह, हाँ ये पहले बता चुके हैं आपको, मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह भी बोला जाता है, ठीक है। 1739 में हुआ, इसी के टाइम पे इन्वेजन ऑफ नादिर शाह, ठीक है, नादिर शाह का इन्वेजन हुआ, नादिर शाह ने इन्वेड किया। और नादिर शाह किस डायनेस्टी का था? तो ये दुरानी डायनेस्टी का था। आया कहाँ से था? ईरान से आया था। और इसी को नेपोलियन ऑफ ईरान भी बोला जाता है, ठीक है, इसी को नेपोलियन ऑफ ईरान का टाइटल भी दिया जाता है। इन 1739 में battle of Karnal between Nadir Shah, ठीक है, नादिर शाह और मुगल्स के बीच में बैटल ऑफ करनाल हुई, जिसमें कि नादिर शाह जो है उसकी विक्ट्री और मुगल्स जो थे उन्होंने इस बैटल को लॉस्ट कर दिया, मतलब इस बैटल में उनकी हार होगी। इसी ने इंडिपेंडेंट स्टेट बनाई थी, इसी ने इंडिपेंडेंट स्टेट बनाई थी, इसी के टाइम पीरियड पे इंडिपेंडेंट स्टेट बनी थी बंगाल। और बंगाल का जो है फर्स्ट नवाब बनाया गया था मुर्शिद कुली खां को, ठीक है। इसी के टाइम पीरियड में, मोहम्मद शाह के टाइम पीरियड में सबसे पहले आपकी इंडिपेंडेंट स्टेट बनी थी बंगाल, और बंगाल का जो सबसे पहला नवाब था वो बनाया गया था <clears throat> मुर्शिद कुली खां को। इसके बाद अवध भी एक इंडिपेंडेंट स्टेट इस टाइम पे हमारे पास आई, ठीक है, और इसका नवाब बनाया गया सादत खां को, ठीक है। बंगाल आई, अवध आई, और नेक्स्ट आपकी आई हैदराबाद। नेक्स्ट आपकी स्टेट आई हैदराबाद। हैदराबाद को उस टाइम पे गोलकोंडा बोला जाता था, और इसका सबसे पहला जो बन के आया, यहाँ पे निज़ाम बनाया गया था, तो उसका नाम था निज़ाम उल मुल्क, जिसने किसकी हेल्प की थी, ठीक है। तो तीन इंडिपेंडेंट स्टेट सामने आई इस टाइम पे, मोहम्मद शाह के टाइम पीरियड पे तीन इंडिपेंडेंट स्टेट सामने आई। पहली इंडिपेंडेंट स्टेट थी बंगाल की। बंगाल का पहला नवाब, सबसे फर्स्ट नवाब बनाया गया मुर्शिद कुली खां को। फिर नेक्स्ट इंडिपेंडेंट स्टेट का जो मिलता है आपको एविडेंस, वो है आपकी अवध, और अवध का जो नवाब है उसको बनाया गया था सादत खां को। और थर्ड स्टेट आई आपके पास हैदराबाद की, तो हैदराबाद जो है उस टाइम पे इसको गोलकोंडा बोला जाता था, और इसका जो निज़ाम था, इसमें निज़ाम नियुक्त किया गया था, तो उसका जो निज़ाम बनाया गया था सबसे पहला, वो बनाया गया था निज़ाम उल मुल्क को। अच्छा, अब नादिर शाह का इन्वेजन हुआ। Nadir Shah came to Delhi, ठीक है। नादिर शाह से जब नादिर शाह जीत गया तो इसको इन्होंने मतलब पैसे ऑफर किए थे कि आप पैसे ले लो, तो 70 करोड़ रुपए इसको ऑफर किए थे कि आप ये पैसे ले लो और यहाँ से चले जाओ, ठीक है। तो हाँ, इन्होंने इसको 50 लाख रुपए देने के लिए बोला था कि हम आपको 50 लाख रुपए देंगे और आप यहाँ से क्या करो, आप यहाँ से चले जाओ। लेकिन नादिर शाह जो है वो वापस नहीं गए, उन्होंने पैसे एक्सेप्ट नहीं किए और उन्होंने क्या किया, वो दिल्ली में आए। जब जीत के दिल्ली में आए, दिल्ली को लूटा, और जब दिल्ली को लूटा तो वहाँ से 70 करोड़ रुपीस लेके गए, और साथ में ही जो पीकॉक थ्रोन थी, पीकॉक थ्रोन और कोहिनूर डायमंड जो था यहाँ पे, उसको भी ये अपने साथ लूट के ले गए। Muhammad Shah was the last emperor who sat on Mayur Sinhasan, ठीक है। पीकॉक थ्रोन को नाम दिए गए अलग अलग, तख्ते था उसका भी नाम दिया गया है, मयूर सिंहासन का भी नाम दिया गया है। तो ये लास्ट एम्परर था जो कि मयूर सिंहासन के ऊपर बैठा था, और यही लास्ट एम्परर था जिसने कोहिनूर डायमंड को देखा था, ठीक है। इसके बाद में हम पढ़ेंगे महाराजा दिलीप सिंह के बारे में कि उनके पास सबसे लास्ट में कोहिनूर डायमंड था, लेकिन अभी तक जितने भी आपके एम्परर्स हुए उसमें सबसे लास्ट टाइम जिसने कोहिनूर डायमंड देखा है वो कौन आपका मोहम्मद शाह।
अब इसके बाद नेक्स्ट जो आया इसकी डेथ के बाद वो आया आपका अहमद शाह, ठीक है। इसके टाइम पे आया आपका अहमद शाह। अहमद शाह जो है ये सन ऑफ मोहम्मद शाह, ठीक है, मोहम्मद शाह जो पहले आ गया उसी का ये बेटा था। इसी टाइम पे हुआ फर्स्ट अटैक ऑफ अब्दाली। अब अब्दाली कौन था? अब्दाली जो था वो इसी का अहमद शाह का एक कंटेम्प्रेरी था, ठीक है। मोहम्मद शाह के टाइम पे नादिर शाह ने इन्वेड किया था, तो अहमद शाह जब मोहम्मद शाह का बेटा आया उसके टाइम पे नादिर शाह का जो बेटा था उसने इन्वेड किया, और नादिर शाह के बेटे का नाम था अब्दाली, ठीक है। इसके बेटे का नाम था अहमद शाह अब्दाली, ठीक है, इसलिए शॉर्ट में हम इसको अब्दाली बोल रहे हैं, ठीक। तो इसी के टाइम पे अहमद शाह अब्दाली का अटैक हो, ठीक है। नाम दोनों के सेम सेम ही है, सिर्फ दोनों की डायनेस्टीज अलग अलग है, ठीक है। इसका नाम था अहमद शाह अब्दाली और ये जो मोहम्मद शाह का बेटा था इसका नाम था अहमद शाह, ठीक है। तो अब्दाली का अटैक हुआ अहमद शाह के ऊपर इन 1748। अहमद शाह, मतलब दोनों अहमद शाह के बीच में, जो अहमद शाह था और अहमद शाह अब्दाली था उसके बीच में बैटल हुई। In this battle Ahmad Shah Abdali was defeated, ठीक है। और जो नादिर शाह का बेटा था अब्दाली उसकी इसमें डिफीट हुई। इसके बाद नेक्स्ट एम्परर बन के आया आलमगीर सेकंड। आलमगीर सेकंड के टाइम पे हुई आपकी बैटल ऑफ प्लासी, ठीक है। इसी टाइम पे आपकी बैटल ऑफ प्लासी हुई, कब हुई थी? 1757 में। 1757 में हुई आपकी बैटल ऑफ प्लासी, किसके बीच में? रॉबर्ट क्लाइव के बीच में और सिराजुद्दौला के बीच में। बैटल ऑफ प्लासी हुई रॉबर्ट क्लाइव के बीच में। रॉबर्ट क्लाइव कौन था? तो ये फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल था, बंगाल का सबसे पहला गवर्नर था। और सिराजुद्दौला कौन था? ये नवाब ऑफ बंगाल, बंगाल का नवाब था, ठीक है। दोनों के बीच में बैटल हुई जिसमें कि जो रॉबर्ट क्लाइव था इसकी जीत हुई, ठीक है। ये जीत किया ब्रिटिशर्स जीत के, और सिराजुद्दौला जो है इसकी क्या होगी, इसकी डिफीट हुई। Robert Clive defeated Sirajuddaula and conquered Delhi and they made Mughals their pensioners, ठीक है। इसके साथ ही जो सिराजुद्दौला है उसकी हार हुई और जो ब्रिटिशर्स हैं उन्होंने दिल्ली को कैप्चर कर लिया, दिल्ली को कॉन्कर कर लिया, दिल्ली को अपने अंडर कर लिया और साथ ही जितने भी मुगल थे, जो भी मुगल शासक थे उनको अपना पेंशनर बनाना शुरू कर दिया। अब इसके बाद नेक्स्ट जो आता है वो आपका शाह आलम सेकंड, ठीक है। शाह आलम फर्स्ट हम पढ़ चुके हैं पहले, ये है next Shah Alam second. Shah Alam second का एक्चुअल नेम अली गौहर था, इसका एक्चुअल नेम अली गौहर था। टाइम पीरियड इसका 1759 से लेके 1806 तक, ठीक है। 14 जैन 1761 को इसके टाइम पे हुई थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है। बैटल ऑफ पानीपत हुई थर्ड वाली।
किसके बीच में? अहमद शाह अब्दाली के बीच में और मराठास के बीच में। अहमद शाह अब्दाली और मराठास के बीच में। अहमद शाह अब्दाली नादिर शाह का बेटा, ठीक है, उसके बीच में और मराठास के बीच में बैटल हुई और इस बैटल में जो आपके मराठास थे वो हार गए और अहमद शाह अब्दाली जो है वो जीत गया। पहली बैटल जो हुई है इसकी, उसमें अहमद शाह अब्दाली जो है वो हार जाता है, ठीक है। लेकिन अब अहमद शाह अब्दाली जो है मराठास के अगेंस्ट जब ये बैटल करता है तो उस टाइम पे इसकी जीत हो जाती है। उसके बाद 1764 में हुई बैटल ऑफ बक्सर, ठीक है। 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हुई। बैटल ऑफ बक्सर किस किस के बीच में हुई? तो ये हुई आपकी हेक्टर मुनरो के बीच में, जो ब्रिटिश आर्मी चीफ था, ठीक है। ये कौन था? ब्रिटिश आर्मी चीफ था इस टाइम पे, British army chief Hector Munro. और इसके साथ साथ ही तीन जो रूलर्स थे वो लड़ रहे थे इसके खिलाफ। तो तीन रूलर्स कौन कौन से थे? एक तो शाह आलम सेकंड, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, उसके बाद शुजाउद्दौला, ठीक है, शुजाउद्दौला मगध से लड़ रहा था, ठीक है, और साथ में आपका मीर कासिम। तो मीर कासिम जो है ये बंगाल से लड़ रहा था, ठीक है। तो ये जो तीनों रूलर्स हैं ये लड़ रहे थे हेक्टर मुनरो के ख़िलाफ़। लेकिन ये जो बैटल थी, क्योंकि ब्रिटिशर्स जो थे उनके पास काफ़ी ज़्यादा हथियार वगैरह थे, तो इसमें हेक्टर मुनरो जो है ब्रिटिशर्स मतलब जो हैं ब्रिटिशर्स का, क्योंकि ये क्या बोलते हैं आपकी नेतृत्व कर रहा था ब्रिटिशर्स का, तो हेक्टर मुनरो जो है वो इस टाइम पे जीत गया और जो ये आपके तीनों रूलर्स थे ये तीनों के तीनों हार गए। इसी के साथ Britishers overtake Delhi and Shah Alam second was made first pensioner of British, ठीक है। अब इसके साथ ही ब्रिटिशर्स जो है उन्होंने दिल्ली को ओवरटेक कर लिया, ठीक है, दिल्ली को कॉन्कर कर लिया। कॉन्कर तो दिल्ली को पहले के कर चुके हैं, ठीक है, लेकिन अभी दिल्ली को पूरी तरह से उन्होंने अपने अंडर कर लिया। और इसके साथ साथ ही जो शाह आलम सेकंड था, जिसके टाइम पीरियड पे ये हुआ, उसी को पहला पेंशनर बनाया गया ब्रिटिशर्स का, ठीक है। उसके बाद आया आपका सेकंड अकबर, ठीक है, अकबर सेकंड आया। He was first Mughal who was appointed by the Britishers. पहला ऐसा मुगल एम्परर था जिसको कि ब्रिटिशर्स ने खुद अपॉइंट किया था, मतलब खुद उसको थ्रोन पे बिठाया था। In 1830 he give the title of Raja, he give the title of Raja to Raja Ram Mohan Roy, ठीक है। राजा राम मोहन राय जिनका कि नाम काफ़ी सुना हुआ है हमने हिस्ट्री में ही, ठीक है, जिन्होंने बहुत सारे सोशल मूवमेंट्स चलाए हैं। तो इनको राजा राम मोहन राय को इसने राजा का टाइटल जो है वो दिया था। और 1837 में क्या हुआ, इसकी डेथ होगी। और इसकी डेथ के बाद नेक्स्ट जो आया दिल्ली सल्तनत में वो आया आपका बहादुर शाह सेकंड, जिसको आप बहादुर शाह जफर भी बोलते हैं। टाइम पीरियड 1837 से लेके 1857 तक। और यही बहादुर शाह जफर जो है ये आपका जो अब हम रिवॉल्ट ऑफ 1857 पढ़ेंगे उसका लीडर भी इसी को बनाया गया था। He was the last Mughal emperor, ठीक है, लास्ट मुगल एम्परर था इंडिया का।
सबसे लास्ट मुगल एम्परर था इंडिया का। यही आपका ये एक फेमस उर्दू पोइट भी था, ठीक है, उर्दू का पोइट भी था। और इसने रिवॉल्ट ऑफ 1857 जो था उसमें इसने लीडर की भूमिका निभाई थी। He was the leader of revolt of 1857। तो जब इसने मतलब लीडर था रिवॉल्ट का, तो जब रिवॉल्ट हुआ 1857 का, उसके बाद इसको ब्रिटिशर्स के द्वारा अरेस्ट कर लिया गया। ब्रिटिशर्स ने इसको अरेस्ट कर लिया और इसको रंगून जेल में भेज दिया, ठीक है। बर्मा के रंगून में इसको भेज दिया गया। और साथ में इसके जितने भी आगे सक्सेसर थे, मतलब जो भी इसके बाद आगे बैठ सकता था थ्रोन पे, उन सभी को ब्रिटिशर्स ने क्या किया, उन सभी को उन्होंने मार दिया। और 1862 में इसकी डेथ हो गई आगे रंगून में ही। अब इसके साथ ही आपका जो है मुगल्स का डाउनफॉल जो है वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। जो हम बहादुर शाह जफ़र जो है जिसने कि रिवॉल्ट में पार्ट प्ले किया था, इसको जब हम रिवॉल्ट ऑफ 1857 पढ़ेंगे उसके साथ साथ ही हम देख लेंगे। और अभी हम जो हमारे इंडिया में बाहर से फॉरेनर्स आए थे, ठीक है, जो भी आपके यूरोपियंस आए थे हमारे इंडिया में, अब उनकी थोड़ी सी भूमिका बना लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आगे हमने रिवॉल्ट्स भी पढ़ने हैं। तो कैसे कैसे जो ब्रिटिशर्स हैं, अब मुगल्स के साथ और ब्रिटिशर्स जो हैं वो कर ही रहे हैं, ठीक है, बैटल्स उनके साथ कर ही रहे हैं, उनके साथ टक्कर तो उनकी हो ही रही है, लेकिन उसके साथ साथ ये क्या करेंगे, इनकी आपस में भी ये जो आपके यूरोपियंस होंगे ये आपस में भी इनकी मतलब आपस में भी इनकी क्या बोल सकते हैं हम कि ये आपस में भी लड़ाई करेंगे, ठीक है। तो ये जो फॉरेनर्स हैं, जो भी आपके यूरोपियंस हैं, ये किस किस तरह से हमारे इंडिया में आए, कहाँ से आए, सबसे पहले कौन आए, किसका टाइम पीरियड ज़्यादा है, किनका जो भी आया, जो भी फॉरेनर्स आया, जो भी यूरोपियन आया, वो किस टाइम पीरियड में आया था, ठीक है। तो इसकी भी थोड़ी सी हम इंट्रोडक्शन ले लेते हैं, तो उसके बाद आगे चलते हैं। तो जो आपका यूरोपियंस आए थे इंडिया में, उनके आने का अगर हम सीक्वेंस देखें कि किस सीक्वेंस में वो आए थे, तो सबसे पहले आपके आए थे पुर्तगीज़, ठीक है। जो पुर्तगीज़ थे, पुर्तगाल के लोग थे, वो सबसे पहले आए थे। सेकंड नंबर पे आए थे डच, ठीक है, डच मतलब जो नीदरलैंड्स साइड के लोग हैं, ठीक है, वो आए थे। फिर थर्ड नंबर पे आए थे आपके ब्रिटिशर्स, जो कि ब्रिटेन के लोग थे। फोर्थ नंबर पे आपके आए थे डैनिश हम बोलते हैं डेनमार्क के जो लोग होते हैं, ठीक है, डेनमार्क के लोग आए थे उसके बाद। और लास्ट नंबर पे आपके पास आए थे फ्रेंच, ठीक है, जो फ्रांस के लोग थे। और ये आए किसके लिए थे, इनके आने का मेन मकसद क्या था, तो इनके आने का मेन मकसद था यहाँ पे ट्रेड, ठीक है, इनके आने का मेन मकसद था यहाँ पे ट्रेड स्पेशली सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले स्पेशली ये स्पाइसेस के लिए आते थे इंडिया में। ठीक है, इंडिया के स्पाइसेस जो हैं वो बाहर काफ़ी फेमस थे, तो पहले के स्पाइसेस के लिए इंडिया में आते थे। और इनके आने का मेन कारण क्या था, ट्रेड। मतलब ये किसी भी चीज़ को हड़पने के लिए नहीं आए थे, ये सिंपली पहले अपने ट्रेड के लिए आए थे, व्यापार करने के लिए आए थे इंडिया में। लेकिन धीरे धीरे जैसे इन्होंने देखा कि इंडिया में काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, सब कुछ एक हर एक चीज़ जो है वो एक्स्ट्रा अमाउंट में है, तो इन्होंने धीरे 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 क्या किया, इंडिया के ऊपर अपना कब्जा करना शुरू कर दिया। Vasco da Gama was the first Portuguese to reach India in May 1498। ठीक है, सबसे पहला पोर्तुगीज़ जो कि इंडिया में आया था वो था आपका वास्को डी गामा, और कब आया था, 1498 में आया था। 1498 में आया था। जब ये इंडिया में आया था तो ये पहुंचा कहाँ पे था, किस जगह पे आके रुका था, तो सबसे पहले पहुंचा था केरला के कैलिकट जो बंदरगाह है वहाँ पे पहुंचा था। He was welcomed by King Zamorin. King Zamorin ने इनका welcome किया था, मतलब इनको क्या बोलते हैं, हाँ, इनका welcome किया था। Francis Almeida was the first governor of East India Company in India. अब ये ईस्ट इंडिया कंपनी वो नहीं है जो ईस्ट इंडिया कंपनी हम पढ़ते हैं ब्रिटिशर्स की, ठीक है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी आपकी लंदन में बनी थी, ठीक है, वो ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं है। ये ईस्ट इंडिया कंपनी कौन सी है, ये है आपकी पोर्तुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। क्योंकि जब आपके यूरोपियंस आए हैं तो ये ट्रेड के लिए आए हैं, तो जब ये ट्रेड के लिए इंडिया में आए हैं तो इन्होंने अपनी कंपनीज इस्टेब्लिश की हैं यहाँ पे आके। तो चाहे पुर्तगीज़ हों, डचेस हों, ब्रिटिशर्स हों, डैनिश हों, फ्रेंचेस हों, कोई भी हों, तो इन्होंने क्या की, जब भी आए तो इन्होंने अपनी पहले अपनी कंपनी बनाई, ठीक है। तो वैसे ही जो आपके पोर्तुगीज़ हैं जब इंडिया में आए तो उन्होंने क्या बनाई, अपनी एक कंपनी, एक सेटअप लेके आए थे पूरा, ठीक है। तो पोर्तुगीज़ ईस्ट इंडिया कंपनी जो है सबसे पहले बनाई गई इनके द्वारा 1498 में ही, जब आपके जो वास्को डी गामा है वो इंडिया में आए थे, ठीक है। अब वास्को डी गामा जो है हमारे इंडिया में सिर्फ एक ही बार नहीं आए थे, वास्को डी गामा हमारे इंडिया में दो बार आए थे। एक बार सबसे पहले 1498 में आए थे, ठीक है, 1498 में ये आए थे। 1498 के बाद 1499 में ये इंडिया से वापस चले गए थे। और जब ये गए थे तो अपने साथ ही ये बाहर इंडिया से मसाले लेके गए थे, और मसालों में क्या लेके गए थे, तो ये अपने साथ ब्लैक पेपर लेके गए थे इंडिया का, ठीक है। 1499 में ये वापस चले गए अपने साथ ब्लैक पेपर लेके। इसके बाद 1500 में सेकंड पुर्तगीज़ आया इंडिया में, ठीक है, जिसका नाम था पेड्रो पेड्रो अल्बराज गैब्रियल, <clears throat> ठीक है। 1500 में नेक्स्ट सेकंड पुर्तगीज़ आया इंडिया में, जिसका नाम था पेड्रो अल्बराज गैब्रियल, ठीक है, ये आया इंडिया में। इसके बाद 1502 में Vasco da Gama again India में आए, ठीक है। और 1502 में जब Vasco da Gama again India में आए तो इसके बाद ही 1503 में जो पुर्तगीज़ हैं इन्होंने अपनी सबसे पहले फैक्ट्री लगाई कोचिन में, ठीक है। कोचिन में सबसे पहले फैक्ट्री लगाई गई पुर्तगीज़ के द्वारा 1503 में। तो सबसे पहले पुर्तगीज़ के जो लोग थे उनमें से आया था वास्को डी गामा 1498 में, ठीक है। कौन से रूट से? तो सी रूट से आया था ये, ठीक है। सी रूट से आने वाला पहला पुर्तगीज़ जो कि इंडिया में पहुंचा था वो था 1498 में वास्को डी गामा, ठीक है। वास्को डी गामा दो बार आया था, पहले 1498 में आया था, फिर 1502 में आया था। सेकंड पुर्तगीज़ वास्को डी गामा के बाद जो सेकंड पुर्तगीज़ आने वाला था वो था पेड्रो अल्बरेज गैब्रियल। और ये जो पुर्तगीज़ हैं इन्होंने अपनी सबसे पहले फैक्ट्री सेटअप की थी कोचिन में 1503 में। इसके बाद जो आपका हमने अल्मीडा के बारे में पढ़ा है, ठीक है, फ्रांसिस डी अल्मीडा, ये जो गवर्नर है पुर्तगीज़ का गवर्नर बन के आया इंडिया में 1505 से लेकर 1509 तक। और जो अल्मीडा है इसने ही अरेबियंस के ऊपर अटैक किया था, ठीक है, अरेबियंस के ऊपर अटैक किया था और उनका जो ट्रेड था, जो भी उनका व्यापार था, उसको कॉन्कर कर लिया था, उसके ऊपर अपना अधिकार जमा लिया था। और इसी को नाम दिया गया था, जो अल्मीडा ने उनके ऊपर अरेबियंस के ऊपर अटैक किया था, इसी को एक नाम दिया गया था ब्लू वाटर पॉलिसी का। इसके बाद Portuguese also captured Goa and shifted capital to Goa. Portuguese ने इसके साथ साथ ही गोवा को भी कैप्चर कर लिया, गोवा के ऊपर भी अटैक किया, ठीक है, गोवा को भी अपने अंडर ले लिया। और इसके साथ ही साथ इन्होंने जो कैपिटल है वो शिफ्ट कर दिया अपनी गोवा में। Their contribution क्या क्या लेके आए थे या फिर इनसे हमें क्या क्या फ़ायदे हुए, तो इनसे हमें फ़ायदा ये हुआ कि हमें बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चला, जैसे कि आपके पोटैटो हो गए, tomato, red chilli, ship building के बारे में, शिप किस तरह से बनाई जाती है, प्रिंटिंग प्रेस भी अपने साथ ही लेके आए थे। और साथ में टोबैको जो है, क्योंकि इसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं हुमायूं के टाइम पे ही, लेकिन टोबैको जो है ये भी अपने साथ टोबैको जो है वो लेके आए थे, मतलब इनसे हमें इन चीज़ों के बारे में पता चला, ठीक है। और इनके द्वारा जो प्रिंटिंग प्रेस में इनका जो हाथ था वो था कि इन्होंने 1556 में इंडिया में सबसे पहली प्रिंटिंग प्रेस इस्टेब्लिश की थी। सबसे पहले जो आपकी प्रिंटिंग प्रेस थी इंडिया में बनाई गई, ठीक है, इस्टेब्लिश की गई, तो वो की गई थी 1556 में इनके ही ज़रिए, पोर्तुगीज़ के ही द्वारा। फिर नेक्स्ट ये है डचेस के बारे में, ठीक है। पहले पोर्तुगीज़ के बारे में पढ़े थे, अब ये डचेस के बारे में है। डचेस में जो सबसे पहला डच है, ठीक है, पहला जो डच है जो इंडिया में आया था उसका नाम था कॉर्नेलियस हॉटमैन, ठीक है। कॉर्नेलियस हॉटमैन जो है ये सबसे पहला डच है जो कि इंडिया में आया था। और डचेस जो है, जैसे पोर्तुगीज़ ने अपनी Portuguese East India Company establish की थी, वैसे ही इन्होंने भी एक ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी जिसका नाम इन्होंने दिया था डच ईस्ट इंडिया कंपनी, या फिर इसको यूनाइटेड ईस्ट इंडिया कंपनी भी बोला जाता था। इन्होंने सबसे पहले अपनी जो फैक्ट्री बनाई थी वो इन्होंने सेटअप की थी मछलीपट्टनम में, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने जो फैक्ट्री बनाई थी वो बनाई थी इन्होंने मछलीपट्टनम ने। यहाँ पर उन्होंने अपनी सबसे पहले फैक्ट्री जो थी वो बनाई थी। उसके बाद इशूड गोल्ड कॉइन्स, ठीक है, इंडिया में गोल्ड कॉइन्स इशू किए और इन गोल्डन कॉइन्स को नाम दिया जाता था पैगोडा कॉइन्स। इन 1759 में क्या हुआ, battle of Bedara between Dutches and Britishers. अब डचेस और ब्रिटिशर्स के बीच में बैटल हुई और वो बैटल कहाँ पे हुई, बेदरा में। बैटल ऑफ बेदरा का इसको नाम दिया जाता है। तो ब्रिटिशर्स और डचेस जो हैं इनके बीच में बैटल हुई जिसको नाम दिया गया बैटल ऑफ बेदरा। कब हुई है, 1759 में। जिस बैटल में कि जो आपके ब्रिटिशर्स हैं, ब्रिटिशर्स जीत गए, ठीक है, और आपके डचेस जो हैं ये आपके हार गए। इसमें ब्रिटिशर्स जो थे, ब्रिटिशर्स डिफीटेड डचेस। अब इसके बाद हम नेक्स्ट जो भी पढ़ेंगे और नेक्स्ट हम ब्रिटिशर्स के बारे में पढ़ने लगे हैं। ब्रिटिशर्स के बारे में नेक्स्ट। अब ब्रिटिशर्स में सबसे पहला ब्रिटिशर्स जो था वो कब आया था इंडिया में, ठीक है। अगर हम सबसे पहले ब्रिटिशर की बात करें तो सबसे पहला ब्रिटिशर आया था आपका 1599 में, जॉन मिल्डनहॉल, ठीक है। जॉन मिल्डनहॉल जो है ये सबसे पहला ब्रिटिशर था जो कि इंडिया में आया था। और ये कहाँ पे आया था, तो ये आया था अकबर की कोर्ट में, ठीक है। मुगल एम्परर जो अकबर है, अकबर की कोर्ट में आया था। और अकबर की कोर्ट में एक और ब्रिटिशर्स आया था, ठीक है। अकबर की कोर्ट में आने वाला सबसे पहला ब्रिटिशर जो था उसका नाम था जॉन मिल्डनहॉल। और उसके बाद नेक्स्ट जो ब्रिटिशर आया अकबर की कोर्ट में उसका नाम था राल्फ फिंच, ठीक है। ये भी अकबर की ही कोर्ट में आया था। अगर इस टाइम की हम बात करें तो इस टाइम पे जो ब्रिटिश क्वीन है वो थी क्वीन एलिजाबेथ टेलर फर्स्ट, ठीक है। और ये क्यों आए थे, किस उद्देश्य से आए थे, क्या एम लेके आए थे? तो इनकी एम थी कि ये ट्रेड के लिए आए थे, ठीक है। क्योंकि हम पढ़ रहे हैं कि ये जो भी आपके यूरोपियंस इंडिया में आए, ये सारे के सारे ट्रेड्स के लिए आए हैं, अपने व्यापार के लिए आए हैं। तो ये भी for the purpose of trade ये भी इंडिया में ही आए थे। तो जब ये ट्रेड के लिए आए थे तो सबसे पहले इन्होंने अपने इस ट्रेड को नाम दिया गया था मर्चेंट, इन्होंने ग्रुप बनाया था मर्चेंडाइज एडवेंचर, मर्चेंडाइज एडवेंचर नाम का ग्रुप बनाया था और यही ग्रुप जो है इसको बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी का नाम दिया गया था, ठीक है। तो ये आए थे ट्रेड के लिए। इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की फाउंडेशन रखी, ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई। ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में नहीं बनी थी, ये बनी थी लंदन में, ठीक है। आई इंडिया में थी लेकिन बनी लंदन में थी। कब बनी थी? तो 1600 में ये कंपनी जो थी इसका सेटअप किया गया था, इसको बनाया गया था, इसकी फाउंडेशन रखी गई थी लंदन में। तो जब ये बनी तो स्टार्टिंग में इसका ये रखा गया कि मतलब 15-15 ईयर्स के बाद इस कंपनी का जो जैसे अब होता है ना टेंडर होता है, तो इसको क्या किया जाएगा, 15-15 ईयर्स के बाद इसको फिर से रिन्यू किया जाएगा। मतलब 15 ईयर्स तक इंडिया में रहेगी, उसके बाद वापस से इसको रिन्यू किया जाएगा। फिर captain William Hawkins Jahangir के बारे में जब हमने पढ़ा था तो हमने देखा था कि जहांगीर के कोर्ट में भी एक ब्रिटिशर आए थे, कैप्टन विलियम हॉकिंस, ठीक है। In 1613 first stable factory of Britishers in Surat. अब 1613 में क्या हुआ, ब्रिटिशर की सबसे पहले स्टेबल फैक्ट्री, स्टेबल मतलब जो परमानेंट फैक्ट्री होती है, ठीक है, जिसको परमानेंट बनाया जाता है। तो जो पहली परमानेंट फैक्ट्री ब्रिटिशर्स की बनाई गई थी, ब्रिटिशर्स ने बनाई थी, वो बनाई थी उन्होंने सूरत में, ठीक है। सूरत से पहले भी 1613 में इन्होंने सूरत में फैक्ट्री बनाई थी, लेकिन 1613 से पहले 1611 में भी ये फैक्ट्री एक बना चुके थे, लेकिन वो फैक्ट्री जो थी वो इनकी परमानेंट नहीं थी, ठीक है। मुस्लिमपट्टनम में इससे पहले भी ये फैक्ट्री बना चुके थे, लेकिन वो फैक्ट्री जो थी वो इनकी स्टेबल फैक्ट्री नहीं थी, इनकी वो परमानेंट फैक्ट्री नहीं थी, वो इनकी क्या थी, वो इनकी टेम्प्रेरी फैक्ट्री थी। इसलिए अगर हम फर्स्ट फैक्ट्री की बात करें तो फर्स्ट फैक्ट्री जो है वो सूरत वाली मानी जाती है, जो कि 1613 में बनाई गई थी। They also founded Madras and made a fort, Fort Saint George. इन्होंने मद्रास को भी, मद्रास की फाउंडेशन रखी, ठीक है, जो मद्रास आपका है उसकी फाउंडेशन रखी, और इसके साथ साथ इन्होंने एक फोर्ट बनाया, किला बनाया, जिसको नाम दिया गया फोर्ट सेंट जॉर्ज का। इन 1757 में क्या हुआ, बैटल ऑफ प्लासी, ठीक है, बैटल ऑफ प्लासी हुई रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच में।
और ये जो बैटल ऑफ प्लासी थी इसके बारे में पहले पढ़ चुके हैं कि इस बैटल में क्या हुआ, इसमें जो रॉबर्ट क्लाइव है, जो ब्रिटिशर्स हैं, उनकी जीत हुई थी, ठीक है। ब्रिटिशर्स ने डिफीट किया था सिराजुद्दौला को, ठीक है। सिराजुद्दौला को ब्रिटिशर्स ने डिफीट किया, मतलब रॉबर्ट क्लाइव जो थी उसकी विक्ट्री हुई और सिराजुद्दौला की क्या हुई, इसकी डिफीट हुई, ये हार गया। फिर 1764 में इसी टाइम पे battle of Buxar, battle of Buxar के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, अभी पढ़ा है हमने कि बैटल ऑफ बक्सर जो है ये हुई थी हेक्टर मुनरो के बीच में। ब्रिटिश आर्मी चीफ था आपका हेक्टर मुनरो, और इसने की थी तीन रूलर्स के खिलाफ, तीन रूलर्स के साथ आप बोल सकते हो। तीन रूलर्स थे शाह आलम सेकंड, सिराजुद्दौला और मीर कासिम, ठीक है। इनके साथ इसने क्या की थी, बैटल्स की थी। अब इसके साथ ही जो आपके ब्रिटिशर्स हैं उन्होंने इंडिया में तीन प्रेसिडेंसीज भी बनाई थी। तीन प्रेसिडेंसीज बनाई थी ब्रिटिशर्स ने इंडिया में। कौन कौन सी थी, तो ये थी कैलकाटा, मद्रास एंड बॉम्बे। और ये उस टाइम के इम्पोर्टेंट पोर्ट्स भी थे, ठीक है, इम्पोर्टेंट बंदरगाह भी थे उस टाइम पे, उस टाइम के। इसी टाइम पे जो आपके ब्रिटिशर्स हैं, ठीक है, ब्रिटिशर जो प्रिंस थे उनकी जब मैरिज हुई थी तो उनको मैरिज में ही बॉम्बे जो है, जो आपका मुंबई है इस टाइम पे, तो बॉम्बे जो है इनको ये मिला था डॉरी में, ठीक है। डॉरी मतलब दहेज में, दहेज में इनको बॉम्बे मिला था, ठीक है। इन्होंने मैरिज की थी पोर्तुगीज़ प्रिंसेस के साथ, प्रिंस चार्ल्स थे ब्रिटिश प्रिंस, ठीक है, ब्रिटिश प्रिंस थे प्रिंस चार्ल्स। तो उन्होंने मैरिज की थी एक पोर्तुगीज़ प्रिंसेस से जिनका नाम था कैथरीन ब्रिगेंजा। तो जब उनके साथ इनकी शादी हुई थी तो शादी में ही इनको मुंबई जो है वो डॉरी में दिया गया, एज ए डॉरी इनको मुंबई मिला। और इसी बॉम्बे को इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को रेंट पे दिया था। इसको उन्होंने दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को रेंट पे, और रेंट था इसका 10 पाउंड्स, 10 पाउंड्स पर ईयर, एक ईयर का 10 पाउंड्स इनको रेंट पे इनको मुंबई, इन्होंने मुंबई दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को। और मुंबई जो है, मुंबई में ही जो ब्रिटिशर्स हैं, बाद में ब्रिटिशर्स ने जो अपने हेडक्वार्टर्स थे वो सूरत से मुंबई में भी ट्रांसफ़र कर लिए थे, ठीक है। तो मुंबई जो है इनको मिला था ये डॉरी में, मुंबई की इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट नहीं करी थी। इसके बाद नेक्स्ट आई है आपके डैनिश के बारे में।
ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है जो हम पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे डैनिश के बारे में। तो आपके जो डेनमार्क के लोग हैं, जो डैनिश हैं, वो जैसे ही इंडिया में आए तो इन्होंने भी क्या किया, क्योंकि ये भी ट्रेड के लिए आए थे तो फैक्ट्री तो उन्होंने भी बनानी थी, तो इन्होंने भी अपनी जो सबसे पहले फैक्ट्री है वो बनाई केरला में, ठीक है। सबसे पहले फैक्ट्री जो बनाई गई डैनिश के द्वारा या फिर डेनमार्क के लोगों के द्वारा जब ये इंडिया में आए तो वो बनाई इन्होंने केरला में। इन्होंने सबसे पहले चाइना के साथ ट्रेड शुरू किया, ठीक है, चाइना के साथ ट्रेड शुरू किया and bank back after selling their trade to Britishers. Britishers को अपना सारा का सारा जो ट्रेड है, सारा का सारा जो व्यापार है उस उनको बेचने के बाद ब्रिटिशर्स को सारा अपना व्यापार बेच के तो ये कहाँ चले गए, ये चले गए वापस अपनी कंट्री में, ठीक है। तो जो डैनिश थे, डेनमार्क के लोग थे, जब ये इंडिया में आए थे तो इंडिया में आने के बाद 1616 में इन्होंने भी क्या की थी, इन्होंने भी अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी जिसको नाम दिया था इन्होंने डैनिश ईस्ट इंडिया कंपनी का, ठीक है। और फैक्ट्री जो बनाई थी सबसे पहले ये बनाई थी उन्होंने केरला में। उसके बाद French also establish their factory at Surat, ठीक है। जो फ्रेंच से फ्रांस के लोग थे इन्होंने भी अपनी जो फैक्ट्री है वो बनाई थी और ये इन्होंने भी अपनी पहली फैक्ट्री जो है वो सूरत में बनाई थी। इन 1760 में अगेन एक बैटल हुई, बैटल ऑफ वांडीवाश, ठीक है। बैटल ऑफ वांडीवाश हुई, किस किस के बीच में हुई थी ये बैटल, तो ये बैटल हुई थी ब्रिटिशर्स और फ्रेंच के बीच में। जो ब्रिटिशर्स थे, ठीक है, अंग्रेज़ थे, अंग्रेज और फ्रेंच के बीच में ये बैटल हुई थी, जिसमें कि जो आपके ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिशर्स जीत गए थे, ठीक है, और जो फ्रेंच है, जो फ्रांस के लोग थे, ये हार गए थे इस बैटल के बीच में, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट है आपका, ये हमने पढ़ लिया सारा इनके बारे में, कैसे कैसे ब्रिटिशर्स जो थे उन्होंने ओवरकम किया सभी को, ठीक है। तो अब इसके बाद नेक्स्ट हम पढ़ेंगे Revolt of 1857 के बारे में, ठीक है। जो 1857 का रिवॉल्ट है उसके बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि हमने जो डाउनफॉल ऑफ मुगल्स है उसको भी देख लिया, ठीक है। 1707 के बाद डाउनफॉल ऑफ मुगल्स हुआ, मुगल्स का डाउनफॉल हुआ, उसको हमने पढ़ लिया, कैसे कैसे जो ब्रिटिशर्स हैं वो आए इंडिया में, यूरोपियंस कैसे कैसे आए, ब्रिटिशर्स ने कैसे कैसे जो सारा ट्रेड था वो अपने अंडर ले लिया, ये भी हमने देख लिया। तो अब इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद आपका हुआ रिवॉल्ट, ठीक है। रिवॉल्ट होना तय था, तो 1857 में आपका रिवॉल्ट हुआ। It was the first rebellion which took massive form, ठीक है। पहला ऐसा रिवेलियन था जो कि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने जिसके बीच में भाग लिया था। It started on 10th May 1857, start हुई थी, शुरुआत हुई इसकी 10th मई 1857 को।
But the actual date to start this rebellion was 31 May, ठीक है। लेकिन ये जो रिवेलियन था, ये जो रिवॉल्ट था, अब इसके लिए क्या की थी, इसके लिए प्लानिंग बनाई हुई थी पहले ही, ठीक है। जो रिवॉल्ट करना था 1857 का, इसके लिए पहले प्लानिंग बनाई थी। प्लानिंग बनाई किसने थी, तो अजीमुल्ला खां और रनौजी बापू जो थे, इन्होंने प्लानिंग बनाई थी इसके लिए। जो रिवॉल्ट इन्होंने करना था 1857 में, इसके लिए इन्होंने लंदन में प्लानिंग बनाई थी। तो इन्होंने ये सोचा था कि चलो हम सारे इंडिया के जो लोग हैं उनको हम बता देंगे, इससे पहले ही इस डेट के बारे में बता देंगे कि 31 मई जो है तब हम सभी रिवॉल्ट करेंगे ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़, और सभी इकट्ठे मिलकर जब रिवॉल्ट करेंगे तो ब्रिटिशर्स अपने आप यहाँ से चले जाएंगे। बट कुछ रीज़न्स थे, जिन रीज़न्स की वजह से ये जो रिवॉल्ट है ये अपने जो एग्जैक्ट टाइम था, जो टाइम इसके लिए रखा गया था, उस टाइम से पहले ही ये शुरू हो गया, ठीक है। तो इसके लिए क्या की हुई थी, प्लानिंग की हुई थी। प्लानिंग में कब करना था, 31 मई को रिवॉल्ट शुरू करना था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से, कुछ रीजंस की वजह से जो रिवॉल्ट है ये 10 मई को ही शुरू हो गया। और यही इसका एक कारण माना जाता है इसके फेलियर का कि ये जो रिवॉल्ट है ये टाइम से पहले शुरू हो गया था, इसीलिए ये जो रिवॉल्ट है इसका फेल होना भी तय था। तो रिवॉल्ट हुआ 1857 का। अब ये जो रिवॉल्ट है 1857 का, इससे पहले भी एक रिवॉल्ट जो था वो हो चुका था। ये रिवॉल्ट काफ़ी ज़्यादा, इसमें काफ़ी ज़्यादा लोगों ने हिस्सा लिया था, काफ़ी ज़्यादा बढ़ चढ़ कर लोग इसमें सामने आए थे, इसलिए इसको फर्स्ट रिवेलियन ऑफ 1857 बोला जाता है। लेकिन अगर हम फर्स्ट रिवॉल्ट की बात करें तो इससे पहले फर्स्ट रिवॉल्ट हो चुका है 1806 में, ठीक है। 1806 में लिखा नहीं मैंने यहाँ पे, तो 1806 की अगर हम बात करें, 1806 की अगर हम बात करें तो 1806 में फर्स्ट आर्मी रिवॉल्ट हो चुका है। फर्स्ट आर्मी रिवॉल्ट जो कि सबसे पहला रिवॉल्ट माना जाता है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। तो ये सबसे पहला आर्मी रिवॉल्ट है जो 1806 में हुआ था, और ये होता आपका तमिलनाडु में। सबसे पहला रिवॉल्ट जो कि हुआ था, और ये हुआ था तमिलनाडु में, तमिलनाडु के वेलोर डिस्ट्रिक्ट में। 1857 से पहले जो रिवॉल्ट हुआ था वो था 1806 में, और ये आर्मी रिवॉल्ट था, ठीक है, फर्स्ट आर्मी रिवॉल्ट था जो कि तमिलनाडु की वेलोर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। अच्छा, तो अगर हम बात करें 1857 के रिवॉल्ट की, तो हमने बहादुर शाह जफ़र जब पढ़ा तो उसमें भी हमने देखा कि जो बहादुर शाह जफ़र है ये लीडर बना था 1857 के रिवॉल्ट का। तो यहाँ से हमें ये पता है कि ये जो रिवॉल्ट है इसका लीडर तो बहादुर शाह जफ़र ही है, ठीक है, बहादुर शाह जफ़र इसका लीडर है, जो कि आपका बहादुर शाह सेकंड भी है, ठीक है। तो इस टाइम पे अगर हम ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर की बात करें कि ब्रिटेन का जो प्राइम मिनिस्टर है वो कौन है, तो वो पैमस्टन है, ठीक है। और अगर गवर्नर जनरल की बात करें, अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पे कौन है, लॉर्ड कैनिंग है, ठीक है। तो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे ये रिवॉल्ट हुआ जिसके की लीडर बनाया गया था बहादुर शाह जफर को, ठीक है। अब जो रिवॉल्ट हमने बोला कि रिवॉल्ट की डेट तय की गई थी, इसकी एक एग्जैक्ट डेट रखी गई थी 31 मई 1857, लेकिन उससे पहले ही 10 मई को ये रिवॉल्ट शुरू हो गया। तो वो किसकी वजह से हुआ? तो वो रिवॉल्ट जो हुआ मंगल पांडे की वजह से, ठीक है। मंगल पांडे जो थे ये 34th native infantry के एक सोल्जर थे, ठीक है। इन्हीं को फर्स्ट मैट्रियर ऑफ 1857 भी बोला जाता है, ठीक है। पहले शहीद हैं ये 1857 के। ये attacked and fire at his senior, ठीक है, अपने सीनियर जो थे, अपने इनसे जो सीनियर थे उनके ऊपर इन्होंने अटैक किया था और उनके ऊपर गोलियां चलाई थी। ऑन मार्च 29 1857, 29 मार्च 1857 को इन्होंने क्या बोलते हैं, गोलियां चलाई थी अपने सीनियर के ऊपर। So he was hanged on 8 April 1857, इसलिए 8 अप्रैल 1857 को इनको हैंग कर दिया गया, मतलब इनको फांसी दे दी गई थी। अब ये जो बहादुर शाह जफ़र है, बहादुर शाह जफ़र इस रिवॉल्ट का लीडर था, लेकिन इसका एक आर्मी चीफ भी था जो इसकी हेल्प करता था। इसका एक आर्मी चीफ भी था, उसका नाम याद रख लेना बख्त खां। बख्त खां इसका आर्मी चीफ था जो कि इसकी, जिसने कि इसकी हेल्प की थी। अच्छा, लिखा हुआ नीचे, Bahadur Shah Zafar along with his leader Bakht Khan at Delhi. ये अलग अलग रिवॉल्ट्स लिखे हुए हैं, कहाँ कहाँ पे रिवॉल्ट्स हुए थे। तो बहादुर शाह जफ़र जो है उन्होंने, उसने दिल्ली में रिवॉल्ट किया था और उसकी हेल्प की थी इसके लीडर ने, ठीक है। इसके जो आर्मी चीफ है उसने हेल्प की थी, इसके आर्मी चीफ का नाम था बख्त खां। उसके बाद नाना साहिब और तात्या टोपे ने रिवॉल्ट किया था। तो इन्होंने रिवॉल्ट कहाँ से शुरू किया था? इन्होंने कानपुर से शुरू किया था रिवॉल्ट। उसके बाद बेगम हज़रत महल, इन्होंने भी रिवॉल्ट किया 1857 में ही किया था और ये उन्होंने शुरू किया था लखनऊ से। फिर रानी लक्ष्मीबाई ने शुरू किया था रिवॉल्ट, ये किया था इन्होंने झांसी से। कुंवर सिंह ने भी विरोध शुरू किया था, रिवॉल्ट शुरू किया था, इन्होंने किया था बिहार से। खान बहादुर ने शुरू किया था बरेली से। ये कुछ इंपॉर्टेंट रिवॉल्ट हैं जो कि 1857 में आपके हुए हैं, ठीक है। और ये जो रिवॉल्ट है, ये जो आपका रिवॉल्ट है, अगर इस टाइम पे अगर हम आर्मी चीफ की बात करें, जो ब्रिटिश आर्मी है, ब्रिटिश आर्मी चीफ की बात करें, ब्रिटिश आर्मी चीफ की बात करें, तो अगर हम रिवॉल्ट की बात करें तो जब रिवॉल्ट हुआ था उस टाइम पे, उस टाइम थे जॉर्ज एनिसन, यहाँ के जो आर्मी चीफ थे, ब्रिटिश आर्मी चीफ थे, वो थे जॉर्ज एनिसन। और जैसे ही रिवॉल्ट हुआ 1857 का, तो वो चेंज करके बन गए कॉलिन कैम्पबेल।
ये आर्मी चीफ की बात हो रही है, ठीक है। तो पहले आर्मी चीफ थे जॉर्ज एनिसन, लेकिन जब रिवॉल्ट हुआ तो रिवॉल्ट के बाद जो आपके आर्मी चीफ थे वो चेंज कर दिए गए और चेंज करके बने ये कॉलिन कैम्पबेल, ठीक है। अब ये जो रिवॉल्ट है इसके स्टार्ट होने के क्या रीज़न थे? This revolt started earlier because of the following reason, ठीक है। नीचे लिखे जो रीजन्स हैं उनकी वजह से पहले शुरू हो गया। Lord Dalhousie applied doctrine of lapse and he sent Maharaja Dalip Singh to London and made him their pensioner, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी जो है इन्होंने सबसे पहले 1848 में अटैक किया था, ठीक है। 1848 में अटैक किया था उन्होंने महाराजा दिलीप सिंह के ऊपर। महाराजा दिलीप सिंह कौन है? ये आपके रूलर हैं, ठीक है, रूलर हैं ये पंजाब के। इनके ऊपर उन्होंने अटैक किया था। अटैक करके इन्होंने डलहौजी ने क्या किया, महाराजा रणजीत सिंह जो थे उनको लंदन भेज दिया, ठीक है, लंदन भेज दिया। इनको पहले पेंशनर बनाया ब्रिटिशर्स का पेंशनर बना के उसके बाद इनको लंदन भेज दिया गया। 1849 में ये लंदन चले गए और जब ये लंदन पहुँचे तो जो दिलीप सिंह थे इन्होंने गिफ्ट किया था जो कोहिनूर डायमंड था उसको क्वीन विक्टोरिया को भी गिफ्ट किया था, यानी दिलीप सिंह ने, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने गिफ्ट किया था, gifted Kohinoor to queen, queen को कोहिनूर इन्होंने गिफ्ट किया था। और इसी के साथ अगर देखा जाए कि सबसे लास्ट जो पर्सन था, सबसे लास्ट जो रूलर था जिसके पास कोहिनूर डायमंड था, तो वो कौन था आपका, वो थे आपके दिलीप सिंह, ठीक है। महाराजा दिलीप सिंह जो थे इनके पास सबसे लास्ट में कोहिनूर डायमंड था और उन्होंने अपने अपने खुद के हाथों से उन्होंने ब्रिटिशर्स को, या फिर आप बोल सकते हो कि विक्टोरिया, जो आपकी क्वीन विक्टोरिया थी, उनको कोहिनूर डायमंड जो था वो दे दिया था। He also passed Widow Remarriage Act which was badly opposed by the people of India. इन्होंने ही विडो रीमैरिज एक्ट भी निकाला था जिसको कि इंडिया के लोगों ने बुरी तरह से अपोज किया था। इंडिया के लोग इसके खिलाफ थे क्योंकि ये उनके रिलीजियस बिलीफ के अगेंस्ट था। उसके बाद जो लॉर्ड डलहौजी था, इसने एक और काम किया था, इसने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी चलाई थी। लॉर्ड डलहौजी ने ही डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी चलाई थी। और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या थी, तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स थी इसकी हड़प की नीति। इसमें क्या था कि ये जो भी रूलर्स होते थे, जो भी एरियाज होते थे, उसको हड़पना होता था इसके अंडर। तो इसने ही चलाई थी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अकॉर्डिंग इसने बहुत सारे जो एरियाज थे उनको अपने अंडर भी ले लिया था। उसके बाद है सोशल रिलीजियस मूवमेंट। तो ये कुछ मूवमेंट्स हैं जो इस टाइम पे चली थी। इसी टाइम पे कुछ मूवमेंट जो है हमारे इंडिया में चली थी।
पहले रिवॉल्ट को ही देख लो। ये जो रिवॉल्ट है ये तो हो गया रिसेंट रीज़न डलहौजी का, ठीक है, डलहौजी ने क्या किया। अब इसके साथ ही और भी रीज़न है, जैसे विडो रीमैरिज बिल तो आ गया जो कि लॉर्ड डलहौजी ने पास आउट किया। इसके जितने भी लोग थे इंडिया के सभी ने इसको अपोज किया, लेकिन एक ही पर्सन था जिसने इसको सपोर्ट किया था, वो थे आपके ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ठीक है। तो इन एक का नाम भी आपने याद रखना है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने जो आपका विडो रीमैरिज एक्ट है उसको सपोर्ट किया था। इसके कुछ रिलीजियस रीज़न भी थे। इसी टाइम पे जो आपकी क्रिश्चियन मिशनरीज होती हैं, जो आपकी क्रिश्चियन मिशनरीज थे ये भी इंडिया में आए थे इसी टाइम पे। और इन्होंने क्या किया था, इन्होंने इंडिया में आके जो इंडियंस थे उनको भी क्रिश्चियंस बनाना शुरू किया था, ठीक है। लोगों को क्रिश्चियंस बनाते थे, लालच दे के उनको डरा के धमका के, तो ये उन लोगों को क्रिश्चियंस बनाते थे। तो इस कारण से भी ये जो रिवॉल्ट है ये शुरू हुआ। तो इसका एक रिसेंट रीज़न भी है, जैसे मंगल पांडे जो कि फर्स्ट मैट्रियर हैं आपके, फर्स्ट मैट्रियर हैं जो आपके 1857 के रिवॉल्ट के, उनके बारे में भी है कि जैसे उस टाइम पे जो कारतूस यूज़ होते थे, मतलब जो भी हथियार यूज़ होते थे, अब बोल सकते हो जो भी गन्स यूज़ होती थी, तो इसी टाइम पे नई गन्स आई, ठीक है। तो उन गन्स जो थे उनको जो उनका क्या बोल सकते हैं, तो ब्राउन ब्रेस, पहले ब्राउन बेस मतलब वुडन जो गन्स थी वो यूज़ होती थी, लेकिन 1857 से क्या हुआ, एनफील्ड राइफल जो कि आयरन के बनी होती है वो यूज़ होना शुरू होगी। और ये जो राइफल्स हैं इनके बीच में जो आप बोल सकते हो जो भरा जाता था, जो भी मसाला इसके बीच में डाला जाता था, उसको क्या करना पड़ता, उससे उसके लिए पहले उसको मुंह से मतलब उखाड़ना पड़ता था। लेकिन वो जो उसका आउटर कवर था वो बना हुआ था लेदर से, ठीक है, लेदर से बना हुआ था। और ऐसा बोला जाता है कि वो जो मांस से बना होता था, तो ये मांस उसमें यूज़ होता था काऊ का और पिग का, ठीक है, काऊ और पिग का मांस वहाँ पे यूज़ होता था उसके बीच में। तो ये क्योंकि काऊ जो है वो जो हिंदूज़ हैं उनके सेक्रेड हैं और पिग जो हैं वो मुस्लिम्स के सेक्रेड हैं, ठीक है। मुस्लिम्स पिग की पूजा करते हैं और जो हिंदूज़ हैं वो काऊ की पूजा करते हैं। इसीलिए इस चीज़ को लेके भी वो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हो गए और उन्होंने रिवॉल्ट शुरू कर दिया, जो कि आपका बैरकपुर में हुआ। पहले पढ़ चुके हैं हम कि मंगल पांडे ने बैरकपुर में रिवॉल्ट शुरू किया था। 34th native infantry के ये वो थे सोल्जर थे, ठीक है। 8 अप्रैल को इनकी एग्जीक्यूशन हुई थी, 8 अप्रैल को इनको फांसी दी गई थी, ठीक है। इसके साथ ही इनके और भी कुछ साथी सोल्जर्स थे जिनको जिनको कि फांसी दी गई थी, ठीक है। तो जो इनके लीडर थे बहादुर शाह जफ़र, उनको भी क्या किया गया था, उनको भी जेल में भेज दिया गया था, रंगून भेज दिया गया था, वहाँ पे इनकी डेथ हो गई थी। तो ये भी कुछ रीजंस थे इस रिवॉल्ट को जल्दी शुरू करने के, ठीक है। तो आज फिर इतना रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम सोशल मूवमेंट जो भी इसके रिलेटेड मूवमेंट्स हैं उन सभी मूवमेंट्स के बारे में पढ़ लेंगे और बाकी जो नेक्स्ट है वो अगली क्लास में देखेंगे। तो आज के लिए इतना रखते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय और thank you.